सो गाइज़ यहाँ पे क्या है कि पहले हमने kinemaster को ओपन किया, जो आपके फ़ोन में है उसको आपको ओपन कर लेना है। प्लस का निशान है यहाँ पर, आप देख पा रहे हैं। मैं one by one step by step सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। ये है प्लस का आइकन, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है सिंपली यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए तीन तरह के एस्पेक्ट रेशियो हैं जिसको आपको यहाँ से चुनना होता है, ठीक है। एक ये है, एक ये है और एक ये है। तो आपको अगर क्या कहते हैं कि कोई वीडियो ब्लॉग वगैरह शूट करना है तो उसके लिए सिक्सटीन का ये वाला जो है सिक्सटीन नाइन का रेशियो है, नाइन सिक्सटीन का रेशियो इस सेकंड वाला जो होता है वो आपके रील्स और शॉर्ट्स बनाने के लिए होता है, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट वगैरह करनी हो तो आपको तीसरा वाला जो है लेना पड़ सकता है, ठीक है, ये वाला तीसरा वाला ये लेना पड़ सकता है। तो हमको जो है ब्लॉग की शूटिंग करनी है या ब्लॉग बनाना है, कोई वीडियो शूट करनी है, तो उसके लिए हमको सिक्सटीन इक्वल टू नाइन का रेशियो यहाँ पे ले करके इसको इस तरह से कर लेना है। तो ये हमारा यहाँ पे इंटरफेस आ गया। अब चलिए अभी इंटरफेस के बारे में आपको वन बाय वन सारी चीज़ें हम बता देते हैं कि है क्या चीज़। यहाँ पे देखिए पहली चीज़ तो आपका क्या है ना कि मेन जो आपका होता है वो मीडिया होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको ये ब्रिकेस बना हुआ दिख रहा है, ये मीडिया है। आपको मेन जो पहली टाइम लाइन होगी, ठीक है, टाइम लाइन जिस पे आपका वीडियो रन करता है वो यहाँ पे आएगा। और उसके बाद जब भी आपको ग्रीन स्क्रीन वगैरह या तो फिर कोई video editing या कुछ भी आपको अलग से डालना है तो वो है लेयर, ठीक है। टाइम लाइन आपकी मेन होगी, जितनी बड़ी टाइम लाइन उसके नीचे उतनी लेयर उतने देर के लिए आप चला सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका आ जाता है यहाँ पर माइक का ऑप्शन है, यानी कि वो जो होता है ये ये माइक का ऑप्शन है, ठीक है। अब उसके बाद ऑडियो है। ऑडियो में आपको क्या करना होता है कि ऑडियो ऐड करना होता है। यहाँ पे क्या रहा है देखिए ऑप्शन आ रहा है, please add a video clip और इमेज बिफोर एडिंग ऑडियो, ठीक है। पहले कोई इमेज वगैरह डालिए फिर ऑडियो ऐड कर पाएंगे। तो अभी हमको क्या करना है कि यहाँ पर हमने सिंपली और सीधा सा मीडिया को ऐड करना है। तो पहले अपनी टाइमलाइन पे हम मीडिया ऐड कर लेते हैं जहाँ से हमको वीडियो को एडिट करना है। तो हम जो है कैमरा में चले जाते हैं और यहाँ से हम कोई वीडियो एडिट करेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मान लीजिए कि हमने यहाँ से वीडियो एडिट करने के लिए दो क्लिप डाल लिए या इवन तीन क्लिप हमने डाल ली। अब ये हमारी क्लिप जो है देख रहे हैं आप टाइमलाइन पे आ गई है, जिसका टाइमिंग जो आ रहा है यहाँ पर आप गाइस देख पा रहे होंगे। मैं बहुत महीन तरीके से बता रहा हूँ ताकि कोई कसर ना रह जाए। यहाँ पर आपको दो मिनट छियालीस सेकेंड का टाइमलाइन आ रहा है, ठीक है। अब इसको जो है ये हमारा पूरा फिगर आउट आ गया। अभी क्या है कि यहाँ पे देखिए आप गलती से इसमें एक चीज़ का थोड़ा सा दिक्कत होता है कि जो पोर्ट्रेट में हम लोग वीडियो शूट करते हैं रील्स के लिए, वो जब हम ऐड कर रहे होते हैं तो वहाँ पे नहीं दिखता, वो हमें यहाँ पे ही आके पता चलता है। तो अब क्या है कि इसका एक शॉर्टकट अभी मैं यहाँ बता दे रहा हूँ। अब जैसे ये आपकी वीडियो का एडिटिंग का भाग नहीं है तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे इस पर सेलेक्ट किया है, आपको ये अराउंड ये सिलेक्शन दिख ही रहा होगा। उसके बाद हम यहाँ डिलीट पर क्लिक कर देंगे, ये डिलीट है, ठीक है, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो ये हो गया सिंपली डिलीट। अब क्या है कि ये हमको यहाँ से पूरा वीडियो हमारे टाइमलाइन पे दिख रहा है। अब क्या करना है आपको, मैं स्टार्टिंग से बता दूं कि पहले हमने वीडियो को एडिटिंग करने के लिए क्या करना है कि फॉर एग्जांपल जैसे हमारा वीडियो स्टार्ट हो रहा है, ये हम गए और हमको चाहिए यहाँ से, ये बिल्डिंग से हमको नहीं चाहिए था वीडियो, हमको चाहिए था इस वाली बिल्डिंग से वीडियो स्टार्ट हो, यहाँ से एग्जैक्ट, ठीक है, जहाँ पे ये ख़त्म हो रहा है, ठीक है। मान लीजिए ये वाले कोने से हमको वीडियो चाहिए था, इस वाले कोने से, इस बिल्डिंग के कोने से, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि हमको ये, अब क्या है कि ये जो टाइमलाइन है, आप इस पर अगर फिंगर टच करेंगे, ठीक है, यहाँ पे इस पर अगर आप फिंगर टच करते हैं, ठीक है, ड्रैग करते हैं इसको पक, पकड़ करके, तो ये ऐसे चल रहा होता है। देखिए जैसे मैं चला रहा हूँ। तो अभी हमको क्या करना है कि हमको वीडियो जो है इस वाली बिल्डिंग से नहीं लेना, हमको इस वाली से लेना है। तो अब ये यहाँ से हमारा वीडियो स्टार्ट होना चाहिए था यहाँ से, ठीक है। तो अब इसको कट करने के लिए हमको क्या करना होगा गाइज, यहाँ पर तो यहाँ पे देखिए ये जो आ रहा है यहाँ पे, आप इसको हेड कहते हैं, ठीक है, ये प्ले हेड है, यहाँ पे आप जान लीजिए इसको, मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये वाला जो पोर्शन है, ये जो डंडी आप देख रहे हैं, ये प्ले हेड है। अब ये जहाँ पे रहेगा वहीं से कटिंग वगैरह, वहीं पे वीडियो एडिटिंग वगैरह सारी चीज़ें होती है। तो अब ये यहाँ पे हमको यहाँ से वीडियो कट करनी है, सेलेक्ट किया, इस पर क्लिक करके। अब यहाँ पे आपको सीज़र का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, टॉप में। थोड़ा वीडियो लंबी होगी, इंटरेस्टिंग है, सीखना है तो आप बने रहिए, नहीं सीखना है तो भी बने रहिए, मन आपकी इच्छा के अनुसार है कि क्या आप सीखना चाहते हैं। तो यहाँ पे ये सीज़र है, सीज़र पे जो है हमको यहाँ पे मतलब कैची है, इस पर हमको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए कितने ऑप्शन आ रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे देखिए ये जो है ये आपके लेफ़्ट का साइड का काटेगा, ये राइट साइड का काटेगा, ये स्प्लिट कर देगा, यानी कि बीच से ही उसको कैची कर देगा, लेकिन कोई भी दाएं बाएं से कुछ रिमूव नहीं करेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ऑडियो एक्सट्रैक्ट कर देगा, अगर आपके वीडियो में कोई ऑडियो है तो उसको निकाल देगा। और ये स्प्लिट फ्रेम, यानी कि यहाँ से आपका जो है एक वॉलपेपर जनरेट हो जाएगा और आपके गैलरी में जा कर के सेव हो जाएगा, ये स्प्लिट फ्रीज, ठीक है, इस वाले से। तो हमको क्या है, कट करना है, ठीक है। तो कट क्या करना है हमको जो है इधर का हिस्सा जो है, ये वाला हिस्सा जो है हमको रिमूव कर देना है गाइज, ये हिस्सा हमको रिमूव करना है, ठीक है। तो हमको सिंपली क्या करना होगा, इसको नीचे करेंगे और टॉप वाला जो ऑप्शन है लेफ्ट साइड का उस पर क्लिक कर देंगे। अगर ये क्लिक किया तो देखिए वीडियो हमारी यहाँ से स्टार्ट होगी। लेकिन एक चीज़ और बता दें, मान लीजिए हमको नहीं करना था, हमको फिर से करना है और वीडियो तो कट हो गई, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए आपका जो है यहाँ पे रीडू का ऑप्शन है। ये देखिए, ये जो घुमा हुआ पहिया है, इससे हमारा जो हमने गलती की है वो वापस लाई जा सकती है। यानी कि हमें नहीं चाहिए कि ये बिल्डिंग हमको शुरुआत से ही चाहिए, तो हमने यहाँ पे क्लिक किया और ये ऐड हो गया, ठीक है, ये ऐड हो गया यहाँ पर, ये देखिए, और वो जो गलती थी वो हमारी सही हो गई, ठीक है। तो ये रीडू और अंडू है। अगर हम चाहते हैं अंडू तो देखिए ये बिल्डिंग वहाँ से आ गई और रीडू अंडू फिर दो चीज़, मतलब वापस वही काम पे जाना वापस उसी काम से आना, तो ये यहाँ पे सिस्टम है। उसके बाद में है क्या चीज़ कि जैसे हम मान लीजिए कि यहाँ पे हमको इस यहाँ से हमको वीडियो स्टार्ट करनी है, ठीक है, यहाँ से, और अब हमको इसके बीच में कुछ ट्रांजेक्शन वगैरह डालनी है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, यहाँ पे हमने गए और यहाँ पे हमने स्प्लिट किया, ठीक है, उसी सीज़र वाले पे स्प्लिट, देखिए अब ये दो हिस्सों में बढ़ गई, लेकिन यहाँ पे आपको छोटा सा एक बॉक्स बन करके आ रहा है, वाइट कलर का आपको दिख रहा होगा। ये वाइट कलर का जो बॉक्स है ये देखिए आपको दिख रहा है। अब इस पर हम जब क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आ गया है ट्रांजेक्शन इफ़ेक्ट्स, ठीक है, काफ़ी सारे इफ़ेक्ट्स हैं, उसका आप यूज़ करके अपनी वीडियो को काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। जैसे कि फन ट्रांजेक्शन है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ये लगा दिया। अब देखिए ये क्या होगा कि जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा कोई व्यक्ति बोल रहा होता है और ये देखिए यहाँ से बोल रहा होता है और यहाँ से कट करके दूसरा एक आ जाता है, तो ये ट्रांजेक्शन आप ऐड कर सकते हैं। और ट्रांजेक्शन आपको नहीं लगानी है तो फिर से जैसा मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पे जो रिडू कर देना है। तो ये हो गया आपका पहला ऑप्शन जो आपने सीखा। इसके बाद में आपको क्या है कि अब आप कहते हैं वीडियो आते ही आप बोलते हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आपको ग्रीन स्क्रीन का एक सब्सक्राइब बटन आपने बनाया होगा, वैसे नहीं बनाया है तो मैंने बनाना बताया है कि ये कैसे बनता है वो चीज़। अब ये ग्रीन स्क्रीन आ गई है सब्सक्राइब बटन वाली। अब इसको जो है देखिए ये ग्रीन है, बट ये कैसे हटेगा यहाँ से, ये चीज़ देख लीजिए कि ये यहाँ पे जब हमने प्ले किया, ठीक है, ये पहले तो मैं इसकी वॉइस को कम कर दूँ, आपको वॉइस भी आ रही होगी। तो यहाँ से ये देखिए ये प्ले किया और यहाँ पे ये चीज़ तो चल रही है, ठीक है। तो अभी है क्या करना है कि हमको यहाँ पे क्या करना है हमने कि इसको ग्रीन को हटाना है। तो हमको क्या करना होगा, ऑप्शन किस ऑप्शन में जाएंगे, जैसे ही हम इस ग्रीन वाले पे क्लिक करेंगे, पहली चीज़ तो हमको ग्रीन वाले पे क्लिक करना है। और ग्रीन वाला आया कहाँ से वो भी मैं आपको बता दूं कि लेयर में जा कर के हमको मीडिया ऐड करनी होती है, जहाँ पे हमको जिस जगह पे लगाना है वहाँ से वो जगह पे जा कर के हम करेंगे और वहाँ से वो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आने के लिए हमको क्या करना है, मीडिया पे आ गए और फिर जो है ये, अब इस पर हमको क्लिक कर देंगे सिंपली, तो वो जो है क्रोमा की का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से ग्रीन स्क्रीन को क्रॉप भी कर सकते हैं कि भाई थोड़ा सा छोटा ही हो जाए यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से। ये देखिए छोटा हो रहा है, हमने क्रॉप पे क्लिक किया।
ठीक है, तो ये हो गया। अब आपको तभी भी अभी ग्रीन स्क्रीन है तो अब यहाँ पे क्या करना है, क्रोमा की का यूज़ करेंगे। क्रोमा की, की को यूज़ करने के लिए क्रोमा पे क्लिक करने के बाद में यहाँ इनेबल का बटन है, उस पर हमको क्लिक कर देना है। ठीक है, तो ये हमने जो है यहाँ पर इसको क्लिक कर दिया। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे ग्रीन हट गया वहाँ पे, और अब इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे स्क्रीन पे टाइप करिए, चाहे टाइमलाइन पे इसके क्लिक करिए, वो एरिया सेलेक्टेड हो गया और उसको मैंने पकड़ के ड्रैग करके नीचे ले आया। अब यहाँ पे क्या है कि ये देखिए ये इस तरह से आता है। ठीक है, तो ये एक फंक्शन हो गया। अभी मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ, ये तो आप जान ही गए होंगे। ठीक है, ये ये हो गया इसका सिस्टम। अभी क्या है यहाँ पर कि हमें हमें क्या करना है, यहाँ पर लेयर में जाना है। अब हमको कुछ लिखना है। ठीक है, अपने वीडियो में यहाँ पे कुछ लिखना है कि जैसे ही वीडियो स्टार्ट हो रही है तो आगे भी इसी तरह का वीडियो रहे, तो हमको क्या करना है कि यहाँ से हमने जहाँ पे भी टाइमलाइन रखेंगे वहाँ पे लिखने का ऑप्शन लाने के लिए फिर हम लेयर में जाएंगे। टेक्स्ट है टी, यहाँ पे लिख बना हुआ है ये टी जो होता है, ठीक है, ये टी जो बना है इस पर हमको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करना है और लिखना है, मान यहाँ पे हमने लिख दिया ये वीडियो आगे है। ठीक है, यहाँ पे हमने क्लिक किया और ये ऐसे कर दिया। अब देखिए ये बड़ा छोटा हो जाता है। ठीक है, इसको उंगली से मैं ड्रैग कर रहा हूँ, ये जो एरो है नीचे वाली और ये ऊपर वाली से ये ऊपर नीचे होता है, मतलब अपना एंगल बदलता है और इससे जो है बड़ा छोटा होता है। आप लेकिन जो है यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आप इसमें भी देख लीजिए, आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन आपको मिलता है जब आप टेक्स्ट यहाँ पे लिख लेते हैं। तो अभी आपको क्या करना है कि इन एनिमेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको मैं बता दूँ इन एनिमेशन है, ठीक है, ओवरऑल एनिमेशन है और आउट एनिमेशन है। यानी कि एक एनिमेशन जो कि इन होगा किस तरह से और एक एनिमेशन जो आउट होगा किस तरह से, लेकिन ओ ओवरऑल यानी कि पूरे पे वो एनिमेशन हर टाइम काम करता रहेगा वो। तो चलिए जान लेते हैं। इन एनिमेशन का मतलब है कि भैया ऐसे आपका वीडियो आएगा या ऐसे आएगा, आगे जंप करेगा, ठीक है, या तो फिर आपका वीडियो जो है इस पर क्लिक किया फिर से ओवरऑल पे, यानी कि वो अगर इस तरह से आता रहेगा, इस तरह से ब्लिंक करता रहेगा, फ्लिकिंग करता रहेगा, ठीक है, तो ये वाला आप एनिमेशन लगा सकते हैं। अभी नन कर दीजिए यहाँ पे, और आउट एनिमेशन पे जैसे हमने इस पर टैप किया और फिर आउट एनिमेशन है कि कैसे ही वो आउट होगा, इस तरह से आउट हो जाएगा, इस तरह से फेड हो जाएगा, मतलब हट जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये एनिमेशन इसमें लगते हैं। और उसके बाद में जैसे ही आप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ए का ऑप्शन आ रहा है। इससे क्या है कि हम अपना फ़ॉन्ट यूज़ कर सकते हैं, जो भी हमारा फ़ॉन्ट है, ठीक है। कहाँ पे आएगा वो गाइस, जब हम इस पर क्लिक कर देंगे अपने टेक्स्ट पे, फिर ए पे आएगा और ये टेक्स्ट है, ठीक है, काफ़ी सारे टेक्स्ट है यहाँ पर।
तो यहाँ पे हमने जैसे ये कर दिया, अभी थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, ठीक है। तो उस तरह से यहाँ पे आप टेक्स्ट अपना बदल सकते हैं। फिर यहाँ पे आप अपने जो आउटलाइन को या तो इसको बैकग्राउंड को थोड़ा सा अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए ये आ रहा है, बैकग्राउंड पे क्लिक करके इसकी जो है ऑपेसिटी वगैरह हार्ड कर सकते हैं। ये जो अस्सी परसेंट हो रहा है ये आपके सामने इस समय, ठीक है। और फिर यहाँ से ये ओके कर देंगे तो देखिए ब्लैक हो गया इस तरह से करके, ठीक है। ग्लो करना है तो ग्लो भी हो जाएगा यहाँ से। अब ग्लो किस कलर का करना है वो भी आप देख लीजिए, इस तरह से ग्लो हो जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। फिर शेडो हटाना है तो शेडो हट जाएगा यहाँ से। तो इस तरह से आपको कलर फॉन्ट का चेंज करना है तो यहाँ पे फॉन्ट का कलर चेंज हो जाएगा, ये रेड हो जाएगा। सो गाइज इस तरह से यहाँ पे आप जो है अपना टेक्स्ट में परिवर्तन कर सकते हैं। और टेक्स्ट को कटिंग करना है कि हाँ भाई इतनी दूरी तक चले, तो उसके लिए आपको करना क्या है कि टेक्स्ट इस पर सिलेक्ट करने के बाद सीजर पे ऑप्शन आता है और फिर यहाँ से ट्रिम कर दीजिए, ठीक है। तो वो कट जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो ये यहाँ तक आप समझ गए होंगे। बाकी अगर आपको क्या कहते हैं कि कोई भी वीडियो आप बनाते हैं, ब्लॉग वगैरह बनाते हैं, ठीक है, तो ब्लॉग बनाते टाइम आपको एक काम करना होगा कि जैसे अगल बगल बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है तो उसमें आप वहाँ पे बोल नहीं पाते हैं और वहाँ पे आपका माइक भी डिस्टर्ब हो जाता है। तो आप वहाँ का सिंपली वीडियो बना लीजिए। जैसे कि मैंने ये रेलवे का वीडियो बनाया है और इसको सिंपली इसके वॉइस को जो है इस पर सेलेक्ट करिए, इसके वॉइस को लेके आइए फोर्टी, सिक्सटी, फिफ्टी फाइव के अराउंड, ठीक है। और यहाँ इसके लाने के बाद में अब आप करेंगे, ठीक है, जैसे माइक ओपन करके स्टार्ट पे क्लिक करेंगे ये चलने लगेगा और जितने दूर का वीडियो आपको बोलना है वो बोल करके आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसी के बैकग्राउंड से मर्ज हो जाएगा। वो ऐसा लगेगा कि आप उसी जगह पर हैं और वहाँ पे इस तरह का कुछ हो पाया, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पे आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग हो गई, आपने टेक्स्ट का ऐड करना सीख लिया, ठीक है। अब यहाँ से ऑडियो ऐड करना है, यानी कि आपने बैकग्राउंड में म्यूज़िक वगैरह डालना है तो आपको यहाँ पे म्यूज़िक आपको मिल जाएगा जो आप ऐड किए होंगे। और फिर म्यूज़िक ऐड करने के बाद में यहाँ पे इस तरह से ये म्यूज़िक ऐड हो जाएगा यहाँ पर, और म्यूज़िक का भी वॉइस आप यहाँ से कम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे जाइए, इस तरह से कम कर लीजिए, ठीक है। और ये म्यूज़िक ऐड होने के बाद में आप आप यहाँ पे जब चलाएंगे तो इस तरह से आवाज़ आएगी और म्यूज़िक भी बैकग्राउंड में। लेकिन आप ब्लॉग अगर बना रहे हैं तो म्यूज़िक ऐड करना बहुत स्वाभाविक है, कम करिए, उतना ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है अभी इसके लिए। तो यहाँ पे आपने म्यूज़िक भी ऐड करना सीख लिया। अब आपको यहाँ से शेयर करना है, ठीक है। किस तरह से शेयर करना है, तो यहाँ पे ये पूरी जो बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग आ रही है उसको शेयर करने के बाद में आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है यहाँ पे गाइस, ठीक है। यहाँ पे ये जो है एक्सपोर्ट, इसको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपका वीडियो वो एक्सपोर्ट हो जाएगा गाइस। तो स्टार्टिंग में इस तरह से आप video editing वगैरह कर सकते हैं बहुत अच्छे से। अगर आपको किसी भी पार्ट में जूम करना है, ठीक है, किसी भी कितनी भी दूरी के लिए जूम जूम करना है तो यहाँ पे आपको इस पर टैप करना होगा और फिर क्रॉप में करना होगा और यहाँ पे उस जगह के लिए आपको जूम का सहारा लेना पड़ सकता है। तो जैसे कि अभी यहाँ पे है, यहाँ पे आपने इसको जूम किया, ऐसे ये इस तरह से जूम हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, इस तरह से जूम हो जाएगा। अब आपने ऐसा डन कर दिया, अब ये जूम पे आ गया, वहाँ से जूम का उतना फ़ोटो दिखेगा, ठीक है गाइज। तो इस तरह आप जूम वगैरह भी कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि यहाँ पे आप कैमरा से डायरेक्ट रिकॉर्डिंग करके और यहाँ पे एडिटिंग करें तो ये बीच वाला बटन आपको दबा देना है, जहाँ पे ये आपकी डायरेक्ट यहाँ से रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। बाकी इसमें कुछ इतना हाईली है नहीं, आप धीरे-धीरे सारी चीज़ों को सीखते चले जाएंगे, बट इनिशियल आप यहाँ से अपना वीडियो मेकिंग स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये वीडियो इस तरह से कुछ है और यहाँ पे मैंने इसको एडिट किया था। तो आप भी अपना एक छोटा सा डेमो लीजिए और इस तरह से एडिट करने का सीखिए। मेन चीज़ है मीडिया, दूसरी चीज़ है आपका लेयर, ठीक है। इन्हीं दो चीज़ों से मेन सारे काम हो जाते हैं। वॉइस ओवर के लिए इस तरह से वॉइस ओवर होता है, उस पर क्लिक करके बस। और उसके बाद जब आपका पूरा तैयार हो जाए, एक बार आप सुन लीजिए और फिर यहाँ शेयर पर क्लिक करके ये जो बटन है इस पर क्लिक करके आपको जो है अपना पिक्चर जो भी आप वीडियो बनाते हैं वो बाहर कर लीजिए और फिर उसको अपलोड के लिए रेडी है। सो गाइज़, वीडियो कैसी लगी हो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्या समझ में नहीं आया वो भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पहली बार चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑल पे सेट करिएगा। बस अभी के लिए इतना ही। और कुछ अधिक जानकारी आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी और लंबी होने से वीडियो डिस्टर्ब होती है और कोई लोग ज़्यादा देखते हैं नहीं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दीजिए अतुल को इजाज़त, till then good bye and channel को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो तब तक के लिए दीजिए धन्यवाद, बाय बाय।